ये मैंने एक पुरानी टी-शर्ट ली है। पुरानी टी-शर्ट से हम क्या बनाएँगे, बरा और पैंटी। तो दोस्तों ये देखो इस तरीके से पुरानी टी-शर्ट पड़ी है जो मेरे कोई भी काम में नहीं आ रही है। तो आज हम इसे बनाएँगे बहुत ही शानदार और बहुत ही कंफर्टेबल और बहुत ही मजबूत कंफर्टेबल बरा और पैंटी। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। किस तरीके से हमें सबसे पहले क्या करना है, जो इसकी बाजू है इसकी हम कटिंग करेंगे। दोनों की बाजू की जो कटिंग है इसको हम अलग कर लेंगे। इस तरीके से मैंने यहाँ से बाजू को कट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर जिस साइज़ की हमें बरा बनानी है वो साइज़ यहाँ पे हम रखेंगे। इस तरीके से देखो पहले हम इसके हुक को बंद कर लेते हैं ताकि हमें निशान लगाने में थोड़ी आसानी रहेगी। तो अब इस तरीके से हमारी जो टी शर्ट है वो पहले से ही फोल्ड की हुई है और अब हम इसको बरा को रखेंगे और इसके ऊपर अच्छे से हम निशान लगाएँगे। यहाँ से देखो हमें निशान लगाना है और निशान लगा के हमें इसकी कटिंग है वो करनी है। तो गाइज़ ये जो बरा बनकर तैयार होगी वो 32 और 34 साइज़ की बनकर तैयार होगी। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे इसके ऊपर निशान लगा लिया है और आधा आधा इंच हमें मार्जिन छोड़ते हुए निशान लगाना है ताकि हम सिलाई करेंगे तो वो सिलाई के अंदर आ जाएगा। अगर दोस्तों हम बिल्कुल सेम इतना ही साइज़ का निशान लगाएँगे तो जो हमारा निशान है वो टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। तो दोस्तों आपको जो थोड़ी सी टेढ़ी दिख रही है बड़ा, ऐसे लग रहा होगा टेढ़ी है, बट वो टेढ़ी नहीं है। मैंने जो हुक डाला है वो थोड़ा सा टेढ़ा डाल दिया है, इसलिए आपको थोड़ी सी टेढ़ी नज़र आ रही है, बट पूरी बरा तैयार होने के बाद में आपको ऐसा नहीं लगेगा। तो यहाँ से मैं इसको निशान लगा लेती हूँ। आधा आधा इंच मार्जिन छोड़ते हुए पूरे के ऊपर हमें इसी तरीके से कवर करना है। तो गाइस अगर आपके पास में भी इस तरीके से पुरानी टी-शर्ट पड़ी है, आप पहनते पहनते बोर हो गए और आपके कोई काम में नहीं आ रही है, तो ईजिली आप उसको यूज़ कर कर बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारी और मजबूत कंफर्टेबल बरा एंड पैंटी दोनों चीज़ आप बना सकते हैं। तो गाइस अभी बहुत गर्मी का मौसम आने वाला है और इस गर्मी के अंदर इस तरीके के कपड़े की स्टिचेबल बरा बहुत ही कंफर्टेबल रहेगी, क्योंकि गाइस इसके अंदर जो पसीना आता है तो वो अच्छे से सोख लेते हैं। तो इसे आपके लिए बहुत ही कंफर्टेबल और बहुत ही मजबूत एंड स्टिचेबल रहेगी। तो आप इजीली इसको इस तरीके से, अगर आपको ऐसे निशान से लगाने से सीधा बनाना नहीं आता है, जैसे बरा और पैंटी सीधी आपको बनानी नहीं आती है, तो आप इस तरीके से बरा को रखें और उसके ऊपर इजीली निशान लगाकर आप इसको बना सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने देखो आप ये निशान भी लगा लिया और यहाँ से मैं कटिंग भी कर रही हूँ। जैसे जैसे मैंने निशान लगाया है आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ से हम इसको कट कर लेंगे और सेम इस साइज़ की हम बना लेंगे। तो इसके अंदर ये जो बनाएँगे बहुत ही शानदार और बहुत ही सुंदर लगेगी। नीचे इसके हम इलास्टिक लगाएँगे तो पूरा बनने के बाद में देखना सेट कितना ही ज़बरदस्त लगेगा।
तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। अगर गाइज आप चैनल पे नए हो या फिर मेरी वीडियो आप पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी आप प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ आपको इसी तरीके से नए नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो इस तरीके से दोस्तों हमने ये कट कर लिया है। अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, जो नीचे का हिस्सा टी शर्ट का बचा था उसके अंदर से हमें इस तरीके से हम पैंटी को रखेंगे। ऐसे खींच के हमें रखना है, खींचेंगे तो ये जो टी शर्ट है वो थोड़ी सी इस तरीके से भेली सी सल के अंदर सी आ जाएगी, तो हमें थोड़ा सा कटिंग करने में आसानी रहेगी। तो यहाँ से मैंने इसको रख लिया है थोड़ा सा खींच के, और यहाँ से जैसे ये पैंटी है इसके ऊपर हम पेन से निशान लगाएंगे। यहाँ से हमें सेम उसी तरीके से आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमें निशान लगाकर इसको कटिंग करना है। तो यहाँ से देखो दोस्तों, आप देख ही रहे हो जैसे वीडियो में दिखाया गया है उसी अनुसार आपको लास्ट तक अच्छे से कटिंग एंड स्टिचिंग बरा की और पैंटी की अच्छे से बताऊंगी। तो इस तरीके से देखो यहाँ से मैंने इसको आधा आधा इंच मार्जिन छोड़ते हुए और यहाँ से मैंने इसको निशान लगा लिया है। जैसे दोस्तों मैंने निशान लगाया है उसी तरीके से सेम निशान के ऊपर से हमें इसको कटिंग करना है। तो गाइस पहले भी मैंने इस तरीके के वीडियो है वो काफ़ी अपलोड किए हैं, आप दोस्तों के साथ में काफ़ी शेयर किए हैं, बट उसका बनाने का तरीका अलग है और इसका बनाने का तरीका अलग है। तो वो भी सभी फ्रेंड्स लोगों को बहुत पसंद आए हैं। तो फिर मैंने सोचा आज न्यू बना लेते हैं नए डिज़ाइंस की दोनों चीज़ें साथ में। तो आज मैंने इसलिए आपके लिए ये अच्छा सा एक डिज़ाइंस लेकर आई हूँ, बहुत ही सुंदर और बहुत ही कंफर्टेबल और मजबूत। अब जो हमारा पीछे का पार्ट है वो मैंने छोड़ दिया है सेम वैसे का वैसा, और जो पैंटी का आगे का पार्ट है उसके अंदर हमें थोड़ी सी कटिंग और करनी है। इस तरीके से थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ से लेते हुए हम इसको थोड़ा सा गोलाई के अंदर इस तरीके से हम कटिंग कर लेंगे। तो ये देखो सेम तरीके से जैसे मैंने निशान लगाया है उसके हिसाब से ये पूरी कट कर तैयार हो गई है। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपके पास में भी पुरानी टी-शर्ट पड़ी है तो इजीली आप दोनों चीज़ें आसान से बना सकते हो। बट आपको एक जो एक टी-शर्ट होती है उससे आपको एक बड़ा बनानी है तो वो आप एक भी बना सकते हो, अगर सेट बनाना है तो वो भी बना सकते हो। अगर दोस्तों एक टी-शर्ट के अंदर से आप दो बड़ा बनाना चाहते हो तो वो भी आप बना सकते हो। वो खुद पे डिपेंड है कि आपको सिंगल बनाना है या सेट बनाना है। तो इस तरीके से मैंने एक बाजू के अंदर से यहाँ से चार इंच इस तरीके से ये पट्टी है वो कट कर ली है चौड़ाई के अंदर, यहाँ से यहाँ से मैंने इसको पूरी को कट कर लिया है। अब हम इसको सीधा करेंगे, ये भी हमें काम में लेनी है, ये कहाँ लेनी है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो इस तरीके से जो ऊपर का बड़ा का जो पीसेस था यहाँ से हम इसको रखेंगे और यहाँ से हम सिलाई से इसको कवर करेंगे। दोनों साइड से हम इसको सील लेंगे डबल सिलाई लगा लेंगे ताकि हमें जो ये खुलेगी नहीं बिल्कुल भी। इस तरीके से दोस्तों मैंने इसके ऊपर अच्छे से सिलाई भी लगा ली है और इसी तरीके से हमें दूसरी साइड भी सिलाई से इसको कवर करना है। तो यहाँ से देखो ये दूसरी साइड लिया है और यहाँ से हम इसको सील कर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों इसी तरीके से मैंने दोनों साइड से इसको सील लिया है। अब जो हमारा ऊपर का हिस्सा होता है वहाँ से हम इसको सिलाई करें। जो मोढे की पट्टी होती है हमारी, इन दोनों पट्टियों को हमें ऐसे ही सिलना है। तो इस तरीके से हम पट्टी के ऊपर ऐसे सिलाई से इसको कवर करेंगे, दोनों पट्टियों को ऐसे ही दोस्तों हमें सिलाई से इसको अटैच करना है। तो गाइज हमें सिलाई लगानी है बहुत ही बारीक, क्योंकि ये स्टिचेबल कपड़ा होता है, ये नहीं है कि ये कटेगा भी नहीं। काफ़ी फ्रेंड्स लोग ये भी बोलते हैं कि इस तरीके के कपड़े पे बारह वो सॉरी सिलाई है वो नहीं होती है, चलती नहीं है मशीन। तो दोस्तों इसमें 16 नंबर की सुई है वो आराम से चल जाती है। मैं भी 16 नंबर की सुई यूज कर रही हूँ और आसान से हमें ये सिलाई हो रही है, हमें कहीं भी दिक्कत नहीं आ रही है। तो अब हमें क्या करना है, ऊपर की दोनों साइड से हमें थोड़ा-थोड़ा फोल्ड करते हुए यहाँ से अंदर की ओर फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाएंगे ताकि ये उखड़ी उखड़ी नहीं रहेगी, इसकी जो फिनिशिंग है वो बहुत ही अच्छी आएगी। तो दोस्तों इस तरीके से देखो यहाँ से मैंने इसको एक साइड से यहाँ से सील लिया है। तो गाइज़ इसी तरीके से हमें दूसरी साइड से भी ऐसे ही सिलाई कर कर इसको तैयार करना है। जो हमारे नीचे मोढे की साइड होती है वहाँ से हमें इस पट्टी को ऐसे फोल्ड करते जाएंगे थोड़ा थोड़ा और ऐसे सीलते जाएंगे। तो मैंने दोनों साइड से सील कर तैयार कर लिया है। देखो गाइज़ कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही शानदार लग रहा है। पूरी बरा तैयार होने के बाद में आपको बहुत ही खूबसूरत लगेगी। अब हम नीचे, अगर आपको चौड़ा इलास्टिक चाहिए तो आप चौड़ा भी ले सकते हो, अगर आपको पतला चाहिए तो आप पतला इलास्टिक ले सकते हो। तो हमें बगैर नाप से ऐसे हमें क्या करना है, इस तरीके से रखेंगे नीचे की साइड से और ऐसे थोड़ा-थोड़ा हमें इलास्टिक खींचते हुए इसके ऊपर हमें सिलाई से कवर करना है। थोड़ा-थोड़ा खींचते जाएंगे तो इसके अंदर जो सले सी पड़ती है प्लेटें सी, वो इसके अंदर इजली बनकर तैयार हो जाएगी। अगर दोस्तों हम इसको नहीं खींचेंगे तो जो सले हैं वो बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी और इसकी फिनिशिंग है वो भी अच्छी नहीं आएगी। तो गाइज़ अगर आप इसके नीचे पट्टी लगाकर उसमें इलास्टिक डालना चाहते हो तो वो भी आप डाल सकते हो। अगर आप इस तरीके से डिज़ाइंस बनाकर इलास्टिक डाल रहे हो तो भी आप डाल सकते हो, क्योंकि गाइज़ इस तरीके का आजकल फैशन चल रहा है। लेडीज़ ऐसे जो डिज़ाइंस होते हैं बारा के और पेंटी के ऐसे डिज़ाइंस पहनना पसंद कर रही है आजकल। तभी मैंने सोचा आज न्यू डिज़ाइंस लेकर और कुछ नया बनाते हैं एक पुरानी टी-शर्ट को लेकर, तो इसलिए मैंने आज इस वीडियो को बनाया है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें।
ताकि सभी फ्रेंड्स लोगों के पास में इस तरीके के जो आइडियाज़ हैं वो पहुँच सके और सभी दोस्त इस तरीके से आइडियाज़ को लेकर अपने लिए सुंदर सुंदर नए नए डिज़ाइंस की बरा और पैंटी ईज़िली बना सके। तो ये मैंने बरा बनाकर तैयार कर ली है, कितनी सुंदर लग रही है, इसे हम योगा बरा बोलते हैं। तो ये बहुत ही कंफर्टेबल रहती है। अब हमें बनानी है पैंटी। मैंने दोनों पीसेस रख लिए हैं, उल्ट सीधे के ऊपर हमें उल्टा पीस रखना है, दोनों साइड से हम इसको सिलेंगे। जो ऊपर की साइड होती है हमारी, आपको दिखा देती हूँ, एक साइड मैंने यहाँ तक सिलाई लगा ली है, दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से सिलाई से इसको कवर करेंगे। दोस्तों हमें दो दो सिलाई लगानी है ताकि सिलाई हमारी खुले ना। इस तरीके से इस साइड भी लगा ली। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से हमें सिलाई लगाना है। सेम जैसे मैंने एक साइड लगाई है उसी साइड की तरह हमें दूसरी साइड पे ऐसी सिलाई करेंगे। तो यहाँ से मैंने सील लिया है। अब हमें क्या करना है, जो नीचे की साइड थी जहाँ से आपको दिखा देती हूँ वहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। पहले यहाँ पे हम सिलाई लगा लेते हैं, फिर इसके अंदर हमें फोल्ड कर कर एक कपड़ा लगाएंगे ताकि ये उखड़ी उखड़ी भी नहीं रहेगी और बिल्कुल पतली भी नहीं रहेगी। जैसे आपने रेडीमेड के अंदर जो रेडीमेड पैंटी आती है उसमें आपने देखा होगा कि जो नीचे की हमारी साइड होती है उसके अंदर कपड़ा फोल्ड किया हुआ होता है। तो वैसे ही हम इसके अंदर कपड़े को फोल्ड कर कर और अच्छे से सिलाई से इसको कवर करेंगे। तो दोस्तों काफ़ी फ्रेंड्स लोग तो ये भी बोलते हैं कि इसको घर पे कौन बनाए, इस इतनी माथापच्ची कौन करे, इससे तो हम मार्केट से ही ले आएंगे, ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। बट दोस्तों एक देखो घर पे बनाने में कितनी अच्छी खुशी मिलती है। देखो कि हम ये सोचते हैं कि आज मैंने ये चीज़ बनाई है, ये नई चीज़ बनाई है, उसमें हमें एक अलग सी खुशी मिलती है। और बट दोस्तों जो हम मार्केट से लेके आते हैं, इतना ही तो बोलना है कि मार्केट से लेके आए हैं, कोई भी ले आता है। बट जब हम हाथ से कोई चीज़ बनाते हैं तो उसमें हमें एक अलग सी फीलिंग सी होती है कि जैसे हर कोई नहीं बना सकता, तो इसलिए एक अलग सी फीलिंग आती है। तो ऐसे दोस्तों देखो दो आइडियाज़ हो जाते हैं हमारे लिए अच्छी। एक तो देखो हमारे लिए अच्छी चीज़ें बनकर तैयार हो जाती है, और दूसरी बात ये कि जो वेस्ट पड़ी हुई पुरानी टी-शर्ट है वो भी हमारे काम में आ जाती है। तो हमारे पास में दो आइडियाज़ हैं। तो इस तरीके से मैंने सिलाई भी कर ली है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से फोल्ड करते जाएंगे। जो पैंटी की साइडों के अंदर आपको पता ही है, वहाँ से हम इस तरीके से इसको सिलाई करते जाएंगे। फोल्ड करते करते दोनों साइड से हमें दोस्तों इसी तरीके से फोल्ड करना है और बिल्कुल कॉर्नर के ऊपर हमें सिलाई लगाकर इसको सीलना है। तो दोस्तों ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, जैसे आपने पहले भी हमें बहुत सपोर्ट कर किया है। सभी फ्रेंड्स लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने इस तरीके के वीडियो है वो काफ़ी आपके साथ में शेयर भी किए हैं और सभी दोस्तों ने हमें बहुत साथ भी दिया है। इसीलिए आज मैंने सोचा कि सभी दोस्तों को न्यू डिज़ाइंस की बरा एंड पेंटी बना के दिखाते हैं कि दोस्तों को कैसा लगेगा, पसंद आएगा या फिर नहीं। तो अगर गाइज़ आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसे लगी। और इस तरीके से अब हमें क्या करना है, पैंटी के ऊपर ऐसे इलास्टिक को लेंगे, और ऐसे खींचते खींचते हमें इलास्टिक के साथ में सिलाई कर कर इसको अटैच करना है। यहाँ से खींचते जाएँगे। अगर दोस्तों आपको चौड़ा इलास्टिक लगाना है तो वो भी आप लगा सकते हो, पट्टी लगानी है तो वो भी आप लगा सकते हो। तो इसके साथ ही हमारी दोनों चीज़ें हैं वो बनकर तैयार हो गई है। ये हमारी जो हम बोलते हैं योगा बरा, वो बनकर तैयार हो गई है। और ये हमारी पैंटी देखो कितना शानदार डिज़ाइन आया, दोनों का कितना अच्छा लुक आ रहा है और कितनी खूबसूरत लग रही है। बनाने के बाद में हमें पता ही नहीं चलता कि घर पे हमने बनाकर तैयार की है। तो बाय दोस्तों, फिर मिलते हैं इसी तरीके से नए नए आइडियाज़ के साथ।